Good morning everyone, welcome to civil services study. Practice set number 94 लगाते हैं UPSC Civil Services के लिए। फोकस करेंगे इसमें करंट से रिलेटेड प्रश्नों पर। इसके 93 टेस्ट ऑलरेडी कंप्लीट हो गए हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, हर दिन रिवीजन करते रहिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। व्हेल शार्क से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताने के में से कौन सा करेक्ट होगा। व्हेल शार्क एक फिल्टर फीडर शार्क है जो मांस नहीं खाती। यह विश्व के सभी उष्णकटिबंधीय महासागरों में पाई जाती है। सभी आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये सुभेद जीव के रूप में सूचीबद्ध है, मतलब वुलनरेबल है। देखिए वुलनरेबल नहीं है, एंडेंजर्ड है ये, ठीक है, लुप्तप्राय है, गलत है तीसरा वाला स्टेटमेंट। विश्व के सभी उष्णकटिबंधीय महासागरों में पाई जाती है, करेक्ट है। ये एक फिल्टर फीडर शार्क है जो दूसरी शार्क से इसको अलग बनाती है, ठीक है, फिल्टर फीडर शार्क है, यानी पानी को स्वच्छ करती होगी फिर ये, मांस नहीं खाती, करेक्ट है पहला दूसरा। तो व्हेल शार्क सबसे बड़ी शार्क होती है और वर्तमान में जीवित सभी मछलियों में सबसे बड़ी है। अपने विशाल आकार को बनाए रखने तथा प्रजनन के लिए पर्याप्त भोजन खोजने हेतु लंबी दूरी की यात्रा करती है ये। व्हेल शार्क एक फिल्टर फीडर शार्क है, जिसका अर्थ है कि यह अन्य शार्क की तरह मांस नहीं खाती। व्हेल शार्क समुद्र के पानी को फिल्टर करती है और छोटे प्लवकों को खाती है। व्हेल शार्क का अधिकतम आकार ज्ञात नहीं है, परंतु इसकी जो लंबाई है 20 मीटर तक हो सकती है। व्हेल शार्क विश्व के सभी उष्णकटिबंधीय महासागरों में पाई जाती है, ठीक है। इसे आईयूसीएन की रेड लिस्ट में लुप्त प्राय, मतलब इंडेंजर्ड सूची में सूचीबद्ध किया गया। गलत है तीसरा वाला स्टेटमेंट। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। इक्वाइन हर्पेस वायरस EHV के संदर्भ में विचार करना है। इक्वाइन हर्पेस वायरस एक आम डीएनए वायरस है जो घोड़ों में पाया जाता है, घोड़ों में, चमगादड़ में। यह तंत्रिका संबंधी समस्याओं का कारण बन सकता है, जिससे लकवा और यहाँ तक कि मृत्यु भी हो सकती है। देखिए घोड़ों में पाया जाता है, करेक्ट है, लकवा मृत्यु दोनों का कारण बन सकता है, ये सी है इसका आंसर। तो देखिए यह तंत्रिका संबंधी समस्याओं का कारण बन सकता है, जिससे लकवा और यहाँ तक कि मृत्यु भी हो सकती है। इक्वाइन हर्पेस वायरस एक डीएनए वायरस है जो दुनिया भर में घोड़ों की आबादी में उत्पन्न होता है। Equine herpes one, equine herpes one, ठीक है, इक्विन हर्पेस वन सांस की बीमारी, गर्भपात और नवजात मृत्यु सहित घोड़ों में विभिन्न रोगों का की उत्पत्ति का कारण बन सकता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया के संदर्भ में विचार करना है। देखिए ओवरसीज जो सिटीजन होते हैं, ओवरसीज सिटीजन कार्ड धारक जो होते हैं, किसी भी उद्देश्य के लिए भारत आने हेतु एकाधिक प्रवेश पाने और आजीवन वीजा प्राप्त करने के हकदार हैं।
उन्हें भारत में पत्रकारिता से संबंधित कार्यों के लिए पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं होती। स्मारकों में प्रवेश शुल्क के मामले में जैसे मोनूमेंट है अपने, ताजमहल, लाल किला, इनमें जो टिकट होता है उनको आम नागरिकों के समान ही देना पड़ता है, ठीक है, जैसे विदेशियों से ज़्यादा लिया जाता है ना। तो बताइए, देखिए तीसरा वाला करेक्ट है, आम नागरिकों की तरह ही आपके हमारी तरह ही जो है ओवरसीज सिटीज़न कार्ड धारकों का टिकट होता है मोनूमेंट्स में, लेकिन बिना पूर्व अनुमति के पत्रकारिता तो नहीं कर सकते, गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। ओवरसीज सिटीज़न कार्ड धारक किसी भी उद्देश्य के लिए भारत आने हेतु एकाधिक प्रवेश पाने और आजीवन वीजा प्राप्त करने के हकदार हैं, ये करेक्ट है। तो पहला करेक्ट है, तीसरा करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दो को एलिमिनेट करेंगे, डी और सी हटेगा। तो देखिए हाल ही क्यों पूछा गया प्रश्न, हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने overseas Indian overseas citizen of India से संबंधित अधिकारों की एक समेकित सूची जारी की है। पहले बात करते हैं एकाधिक प्रवेश आजीवन वीजा की। तो overseas citizen of India card धारक किसी भी उद्देश्य के लिए भारत आने हेतु एकाधिक प्रवेश पाने और आजीवन वीजा प्राप्त करने के हकदार होंगे। बात पूर्व अनुमति की करें तो ओवरसीज सिटीजन कार्ड धारक को अनुसंधान करने के लिए भारत में, पत्रकारिता करने के लिए, पर्वतारोहण करने के लिए और मिशनरी या तबलीगी कार्य और प्रबंधित क्षेत्रों का दौरा करने के लिए इनको पूर्व अनुमति की आवश्यकता होगी होगी। गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। देखिए भारतीय नागरिकों के साथ अगर समानता में देखें तो ओवरसीज़ जो कार्ड धारक है उनको घरेलू हवाई किराया, स्मारकों और सार्वजनिक स्थानों पर प्रवेश शुल्क के मामले में आम भारतीय नागरिकों के समान ही अधिकार प्राप्त हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। एमएसएमई क्रेडिट हेल्थ इंडेक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है, यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। देखिए इसे ट्रांस यूनियन सिविल और सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा साझेदारी में लॉन्च किया गया है। एमएसएमई क्रेडिट हेल्थ इंडेक्स को यह सूचकांक भारत में एमएसएमई उद्योग की क्रेडिट स्थिति को वृद्धि और क्षमता दो मापदंडों में मापता है। बताइए, करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर।
तो देखिए क्वासर, क्वासर आकाशगंगा का सबसे चमकदार पिंड होता है जिससे रेडियो आवृत्ति पर धारा का उत्सर्जन होता है। क्वासर शब्द क्वासी स्टेलर रेडियो सोर्स का संक्षिप्त रूप है। क्वासर को पहली बार 1960 के दशक में खोजा गया था, जिसका अर्थ है तारों की तरह रेडियो तरंगों का उत्सर्जक। अधिकांश क्वासर हमारे सौरमंडल से ही बड़े हैं। एक क्वासर की चौड़ाई लगभग एक पारसेक तक होती है। देखिए, ये केवल आकाशगंगा में पाए जाते हैं जिनमें विशालकाय ब्लैक होल होते हैं जो इन चमकने वाली डिस्क को ऊर्जा देते रहते हैं। हाल ही में खगोलविदों की एक अंतर्राष्ट्रीय टीम ने यूरोपियन सदर ऑब्जर्वेटरी के सबसे बड़े टेलीस्कोप की मदद से रेडियो उत्सर्जन के सबसे दूर स्थित स्रोत रेडियो लाउड क्वासर की खोज की है, न कि इसरो ने। ठीक है, तो देखिए ये है क्वासर, बीच में ब्लैक होल है, ठीक है, इससे एनर्जी ले रहा है ये। पृथ्वी के सबसे नज़दीकी क्वासर की खोज की गई है और उस क्वासर का नाम क्या है? Radio loud quasar, European southern observatory के सबसे बड़े टेलीस्कोप की मदद से। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर। पहला स्टेटमेंट है, प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि योजना के कार्यान्वयन के लिए स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय जिम्मेदार मंत्रालय है। और दूसरा स्टेटमेंट है, जन औषधि केंद्रों की स्थापना स्वयं सहायता समूहों और गैर सरकारी संगठनों द्वारा अस्पताल परिसर के भीतर कहीं भी की जा सकती है। देखिए, जन औषधि केंद्रों की स्थापना स्वयं सहायता समूहों और गैर सरकारी संगठनों द्वारा अस्पताल परिसर के बाहर कहीं भी की जा सकती है। गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। और स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय इसके लिए जिम्मेदार मंत्रालय थोड़ी है, उर्वरक मंत्रालय है। गलत है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, डी है इसका आंसर। तो इस परियोजना को वर्ष 2008 में भारत सरकार के रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय ministry of chemicals and fertiliser के अंतर्गत कार्यरत फार्मास्यूटिकल विभाग द्वारा शुरू किया गया था। Bureau of pharma PSU of India प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के एक भाग के रूप में जन औषधि केंद्रों का समर्थन करता है। ये ऐसे केंद्र हैं, ठीक है, ये ऐसे केंद्र हैं जहां गुणवत्तापूर्ण जेनरिक दवाएं सभी को उपलब्ध कराई जाती हैं। आपके आसपास खुले हुए होंगे, आपने देखा होगा। प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्रों की स्थापना के लिए ढाई लाख रुपए तक का सरकारी अनुदान जो है वो प्रदान किया जाता है, जिसकी मदद से डॉक्टर, फार्मासिस्ट, उद्यमी, स्वयं सहायता समूह, गैर सरकारी संगठन आदि किसी भी उपयुक्त स्थान या अस्पताल के बाहर जन औषधि केंद्र स्थापित कर सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई भारत में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन हेतु एक समग्र संगठन है। भारतीय रिजर्व बैंक और भारतीय बैंक संघ की एक पहल है ये। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम कंपनी अधिनियम 2013 की धारा आठ के तहत लाभकारी कंपनी है। देखिए, पहली बात तो एनपीसीआई लाभकारी नहीं है, गैर लाभकारी है, गलत है। दूसरा वाला, तीसरा स्टेटमेंट, ये भारतीय रिजर्व बैंक और भारतीय बैंक संघ की पहल है, ये बस दूसरा वाला सही है, पहला भी सही है। तो एक और दो सही है तो सी हो जाएगा इसका आंसर। तीन गलत है तो दो कट जाएंगे, बी और डी। तो देखिए, वर्तमान में खुदरा भुगतान प्रणाली प्रदान करने हेतु एनपीसीआई एक अम्ब्रेला एंटिटी है जो बैंकों के स्वामित्व वाली एक गैर लाभकारी कंपनी है, ठीक है। और यह भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के प्रावधानों के तहत भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई और भारतीय बैंक संघ यानी आईबीए की पहल है। इसे कंपनी अधिनियम 1956 की धारा 25 के प्रावधानों के तहत गैर लाभकारी संगठन के रूप में शामिल किया गया, ठीक है। तो गैर लाभकारी है ये। अंतिम प्रश्न है, कभी-कभी समाचारों में देखा जाने वाला प्री पैक फ्रेमवर्क निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? मौसमी आपदा की घोषणा से नहीं है, पालतू जीवों में रोग संचरण के प्रबंधन से नहीं है, स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा से नहीं है। यह तनावग्रस्त कंपनी के ऋण के समाधान से, बी। तो देखिए, हाल ही में इंसॉल्वेंसी लॉ कमेटी यानी एलआईसी की एक उप समिति द्वारा, सॉरी आईएलसी की एक उप समिति द्वारा दिवाला एवं शोधन अक्षमता कोड 2016 के मूल ढांचे के भीतर प्री पैक ढांचे की सिफारिश की गई है। प्री पैक का आशय है एक सार्वजनिक बोली प्रक्रिया के बजाय सुरक्षित लेनदारों और निवेशकों के बीच एक समझौते के माध्यम से तनावग्रस्त कंपनी के ऋण के समाधान से, ठीक है। तो दूसरा वाला करेक्ट हो गया। देखिए, पिछले एक दशक में ब्रिटेन और यूरोप में इंसॉल्वेंसी रिजोल्यूशन हेतु यह व्यवस्था काफ़ी लोकप्रिय है। अगर भारत की ओर देखें तो भारत के मामले में ऐसी प्रणाली के तहत वित्तीय लेनदारों को संभावित निवेशकों से सहमत होना अनिवार्य होगा और समाधान योजना हेतु नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल की मंजूरी लेनी भी आवश्यक होगी, एनसीएलटी की। तो ये दस प्रश्न थे करंट से रिलेटेड, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा, पॉज मार मार के पढ़ लीजिएगा अगर कुछ समझ में नहीं आया तो। धन्यवाद।